नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग INDIAN POLITY का क्लास डिस्कस कर रहे थे। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको सोर्सेस ऑफ INDIAN CONSTITUTION के बारे में बताया था और इसके पहले भी देखिए जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए हैं INDIAN POLITY का, तो हमने उसका अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको जो है सारे वीडियोस मिल जाएंगे। और इसके पहले देखिए जो भी सब्जेक्ट्स हमने फिनिश किए हुए हैं, जैसे कि पॉलिटी का तो हम लोग चल ही रहा आपका, और इसके पहले मैंने आपको बायोलॉजी का, ECONOMICS, GEOGRAPHY और CHEMISTRY का, इनका पूरा का कंप्लीट जो है वीडियो हमने बना दिया और साथ में Pdf भी हमने प्रोवाइड कर दिया। तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं और Pdf भी आप लोग जो है बाय कर सकते हैं। और साथ में देखिए अभी आपका चल रहा है INDIAN POLITY और पैरेलली आपका यहाँ पे हम Physics भी चला रहे हैं। तो इस तरीके से जो है आपका ये दोनों सब्जेक्ट हम चाह रहे हैं कि इस मंथ के एंड तक आपका फिनिश हो जाए और उसके बाद फिर जो रिमेनिंग आपके रह जाएंगे स्टैटिक जीके का और जो हिस्ट्री का पोर्शन है, तो वो हम लोग जो भी आपका फिनिश करा देंगे टाइम से पहले। तो आप लोग बस बने रहना हमारे चैनल के साथ और साथ में वीडियो को भी आप लोग शेयर करते रहो, क्योंकि देखिए जब आप लोग शेयर करते हो या फिर आप लोग लाइक करते हो तो हमें भी मोटिवेशंस मिलती है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो आज जो है हम लोग INDIAN CONSTITUTION के अंदर में जो Schedules है उनके बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए Schedules क्या होता है सबसे पहले हम ये समझेंगे, और देखिए जो जितने भी Schedules है तो उनको याद करने का हम यहाँ पे कुछ ट्रिक्स भी आपको हम बताएंगे, क्योंकि ये टोटल ट्वेल्थ अभी है फ़िलहाल में। तो इनको अगर आप डायरेक्टली याद करने चाहिएगा नंबर वाइज तो थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन हो सकता है एग्जाम में, वहाँ पे आपको जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है कि कौन सा नंबर में कौन सा जो है मेंशन किया गया है। तो इस तरीके से थोड़ा सा आपको ट्रिकी तरीके से याद करना होगा। तो देखिए शेड्यूल के अंदर में गवर्नमेंट के जो भी पॉलिसीज़ होते हैं या फिर जो भी ब्यूरोक्रेटिक एक्टिविटीज़ होते हैं तो उन सारे चीज़ों को मेंशन किया गया है और उनको टेबुलेट किया गया हुआ है। तो इस तरीके से देखिए जब ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन का जब निर्माण हुआ था तो उस समय मात्र ओनली एट शेड्यूल थी, लेकिन अभी हम फिलहाल की बात करें तो अब जो क्या है कि टोटल ट्वेल्व शेड्यूल है, यानी कि जो चार जो शेड्यूल है इसके अंदर में वो जो है डिफरेंट अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो है इनको ऐड किया गया हुआ। तो इस तरीके से टोटल अभी ट्वेल्व Schedules है। तो यहाँ पे एक एक करके हम स्टडी करेंगे इनको। तो पहला शेड्यूल देखिए यहाँ पे लिस्ट में आपका दिया हुआ है शेड्यूल और डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इसके बारे में। तो जो फर्स्ट शेड्यूल है तो उसमें जो है मेंशन किया गया हुआ है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के बारे में। तो इंडिया में देखिए जितने भी स्टेट्स है और, और जो भी यूनियन टेरिटरीज है तो उनके बाउंड्रीज क्या होने चाहिए, या फिर स्टेट्स है तो उनका जैसे कि नाम क्या है, तो ये सारा चीज़ जो है मेंशन आपका किया गया है फर्स्ट शेड्यूल के अंदर में, जो कि आर्टिकल नंबर वन और फोर में आपको ये मिलेगा। तो अब इसको देखिए आप कैसे याद रखिएगा, वन आपका दिया हुआ है तो जैसे वन से शुरुआत करते हैं हम लोग फर्स्ट से, तो फर्स्ट में आप कोई भी शुरुआत कीजिएगा अपना कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ने जाइएगा तो वहाँ पे आपको अपना राज्य और जो भी यूनियन टेरिटरीज है तो उनके बारे में ही पढ़ने को आपको मिलेगा। सबसे पहले आप उसी के बारे में आप जानकारी लीजिएगा। तो यही चीज़ मेंशन किया गया फर्स्ट शेड्यूल में। आप लोग साइड लाइन देखते चलना, आप लोग हम आपको जिस जिस तरीके से बताते चल रहे उसी तरीके से आप लोग दिमाग में रखना। फिर आप लोग दो तीन बार इसको स्टडी कीजिएगा तो ये सारा फिट हो जाएगा आपके दिमाग में कि कौन सा शेड्यूल में कौन सा चीज़ मेंशन किया गया हुआ है। फिर उसके बाद देखिए सेकेंड शेड्यूल है, तो सेकेंड शेड्यूल के अंदर में इसके अंदर में देखिए कुछ जैसे कि इम्पोर्टेंट पोस्ट होते हैं, जैसे कि प्रेसिडेंट का हो गया, गवर्नर का हो गया, इसके अलावा जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर हो गया लोकसभा के, इसके अलावा जो चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के, तो इनके कुछ प्रोविजंस दिए हुए हैं, इनके एमुलमेंट से लेते हुए या फिर जो अलाउंसेस या फिर जो भी प्रिविलेजेस इनको दी जाती है, जो भी प्राथमिकता इनको दी जाती है, इसके अलावा जो भी इनको जो सैलरीज वगैरह दिए जाते हैं तो ये कितना होना चाहिए और किस तरीके से जो है और भी सारे चीज़ है, तो ये प्रोविजंस दिया गया है सेकेंड शेड्यूल के अंदर में। अब इसको देखिए आप कैसे याद रख सकते हैं। अब इसमें दिया हुआ आपका दो, यानी कि दो आप जानते हैं, तो मतलब दो क्या, दो अब कोई भी कहेगा कि हमको दो, तो दो मतलब सैलरी या फिर उनको अलाउंसेस ही तो दिया जाएगा। तो बस आप थोड़ा सा ट्रिक बना के आप याद कर सकते हैं इसको कि इसमें मतलब देने की बात कही जा रही है तो क्या, तो जैसे जो भी एमोलमेंट्स होते हैं या फिर जो अलाउंसेस होते हैं या प्रिविलेजेस होते हैं, जो भी मतलब कि इंपॉर्टेंट पोस्ट है तो उनको इसके अंदर में रखा गया हुआ है कि क्या प्रोविजन उनका होना चाहिए। फिर उसके बाद देखिए जो थर्ड शेड्यूल है तो इसमें मेंशन किया गया हुआ है कि फॉर्म्स ऑफ ओथ और अफर्मेशन कैसा होना चाहिए, मतलब कि जो ओथ और जो ओथ का पैटर्न होना चाहिए तो वो कैसे होना, मतलब कि कौन किसको शपथ दिलाएगा और वो जो है किस किसके नाम पे जो है शपथ लेंगे, तो ये सारा चीज़ मेंशन किया गया हुआ थर्ड शेड्यूल के अंदर में। तो इसके अंदर में आप देखिए हर साल जैसे यूनियन मिनिस्टर अपॉइंट होते हैं, इसके अलावा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अपॉइंट होते हैं, तो इनका पैटर्न क्या होगा ओथ का, किस तरीके से वो ओथ लेंगे, तो ये सारा चीज़ मेंशन किया गया है थर्ड शेड्यूल के अंदर में। तो इसको देखिए आप कैसे याद रखिएगा, इसमें आपका दिया हुआ है थर्ड आपका दिया हुआ है, तो पहले देखिए इसमें आपका था सेकंड में दो, मतलब सेकंड में आपका क्या था वहाँ पे कि सैलरी या अलाउंसेस के बारे में आपका था इसमें। अब उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा कि आपको सैलरी तब मिलेगा, मतलब कि थर्ड आपका क्या रहेगा कि तुरंत एकदम कि जब आप लोग ओथ लीजिएगा कि मतलब आप लोग ओथ लो कि जो आप काम कर रहे हैं वो आप पूरी निष्ठा से आप काम करेंगे, तो तुरंत सेकंड के बाद थर्ड आप लोग यहाँ याद कर सकते हैं कि अब मतलब तुरंत ओथ दिलाएगी उन लोगों को, उन लोगों को सैलरी अब मिल चुकी है। तो बस ये ट्रिक है जो आपको केवल याद कराने के लिए हम यहाँ पे बता रहे हैं आपको। फिर नेक्स्ट देखिए जो फोर्थ शेड्यूल है तो इसके अंदर में मेंशन किया गया हुआ है कि जैसे जो राज्यसभा है तो राज्यसभा को हम लोग काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी बोलते हैं, तो इसमें जो है सीट्स का एलोकेशन कितना होना चाहिए, कौन सा स्टेट के लिए कितना सीट जो है रिजर्व होना चाहिए, तो ये सारा चीज़ जो है मेंशन किया गया फोर्थ शेड्यूल के अंदर में, यानी कि allocation of seats in the council of states, यानी कि जो राज्यसभा है। तो अब इसको देखिए आप कैसे याद कर सकते हैं, इसमें दिया आपका फोर्थ है, यानी कि चार है। तो चारों तरफ हमारे क्या है, चारों तरफ राज्य ही राज्य है, मतलब आप जिधर भी जाइएगा, आप ईस्टर्न साइड में जाइए, वेस्ट में जाइए, आप चाहे नॉर्थ में जाइए, साउथ में जाइए, तो हर तरफ स्टेट तो है ही। तो उनके सीट्स कितने मतलब होने चाहिए, अलोकेशन उनका कितना नंबर कितना होना चाहिए सीट्स, तो ये सारा चीज़ मेंशन किया गया है फोर्थ शेड्यूल के अंदर में। फिर उसके बाद देखिए जो पांचवा शेड्यूल है, फिफ्थ शेड्यूल है, तो इसमें जैसे कि कुछ प्रोविजंस दिए हुए हैं एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल, जो भी मतलब कि शेड्यूल एरियाज है तो वहाँ पे किस तरीके से चलनी चाहिए। तो इसको देखिए आप लोग जो है याद करने से पहले सबसे पहले आप लोग सिक्स शेड्यूल देख लीजिए, यहाँ पे इसके अंदर में मेंशन क्या क्या किया गया है, उसके बाद आप लोग फिफ्थ शेड्यूल आराम से समझ लीजिएगा। तो देखिए जो सिक्स शेड्यूल है तो इसमें जो है कुछ ऐसे प्रोविजंस दिए गए हैं कि मतलब जो ट्राइबल एरियाज के जो लोग हैं तो पर्टिकुलरली इन चार स्टेट्स को मेंशन इसमें किया गया है, जिसमें कि आपका आता है असम का, मेघालय का, त्रिपुरा का और मिजोरम का। तो इनके अंदर में जो भी ट्राइबल लोग रहते हैं तो उनको कुछ स्पेशल प्रोविजंस दिए गए हैं कि इनको जैसे कि एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पे किस तरीके से करना चाहिए ताकि उनका विकास हो सके। क्योंकि देखिए ये जो स्टेट्स है तो ये आर्थिक रूप से मतलब कि पिछड़े हुए हैं, यहाँ के जो लोग हैं वो ट्राइबल एरियाज के लोग यहाँ पे रहते हैं तो वो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं और भी बहुत सारे कारणों से वो जैसे कि वो बैकवर्ड में रहते हैं, तो उनको किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ पे करने चाहिए, तो ये सारा कुछ है प्रोविजन इसमें मेंशन किए गए हैं सिक्स शेड्यूल के अंदर में। तो अब देखिए इसके अलावा ये जो चार स्टेट आपके हैं, इसके अलावा जो भी स्टेट्स रिमेनिंग रह गए तो वहाँ के जो शेड्यूल एरियाज़ के जो लोग हैं और जो भी मतलब कि शेड्यूल्ड एरियाज़ या शेड्यूल्ड ट्राइब के जो लोग हैं तो उनका किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए, तो वो चीज़ मेंशन किया गया, वो चार प्रोविजंस दिए गए हैं फिफ्थ शेड्यूल के अंदर में। तो सिक्स शेड्यूल में आपका जैसे कि वो चार स्टेट का हो गया, वहाँ के जो भी ट्राइबल लोग हैं, तो उसके अलावा जो भी स्टेट्स रिमेनिंग हो गए आपके, वो जो चार स्टेट को छोड़ के, तो वो सारा चीज़ मेंशन किया गया फिफ्थ शेड्यूल के अंदर में। तो I hope कि ये चीज़ आपको अब समझ में आ गया होगा। अब देखिए आप कैसे याद कर सकते हैं इसको। अब जैसे छः आपका दिया हुआ है तो छः से आप लोग याद करना इसमें कि आपको लोग छेड़ना नहीं, क्योंकि ये स्पेशल लोग है। छेड़ना नहीं मतलब किसको नहीं छेड़ना है, तो ये चार स्टेट के जो लोग हैं इनको स्पेशली जो है पावर दी गई है, मतलब कि स्पेशल इनको कुछ प्रोविजंस दिए गए हैं, तो आपको इनको छेड़ना नहीं है। और बाकी जो पाँच है तो आप लोग उसको लिंक करके याद कर सकते हैं थोड़ा सा, बस आपको थोड़ा सा याद ही रखना है किसी तरीके से, क्योंकि एग्जाम में आपको कन्फ्यूजन वहाँ पर हो जाती है कि इसके अंदर में क्या क्या मेंशन किया गया हुआ है। अब उसके बाद देखिए जो सेवेंथ शेड्यूल है, तो सेवेंथ शेड्यूल के अंदर में इसमें डिवीजन ऑफ पावर दिया गया यूनियन और स्टेट्स के बीच में कि उनका जैसे कि कानून बनाने का अधिकार कौन-कौन से मैटर पे किसके किसके पास होगा। तो इस तरीके से जो सेवेंथ शेड्यूल है तो इसके अंदर में यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट के बारे में मेंशन किया गया हुआ है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारा जो CONSTITUTION है जो हम लोग फॉलो करते हैं इंडिया में, तो वो कैसा है, तो वो क्वासी फेडरल इन नेचर है। हम लोग क्वासी फेडरल नेचर को फॉलो करते हैं, जिसमें कि सेंटर और यूनियन के बीच में पावर का डिवीजन किया गया और जिसमें कि मोर पावर जो है सेंटर को दिया गया हुआ है। तो इस तरीके से सेवन शेड्यूल के अंदर में इन तीन लिस्ट का मेंशन किया गया हुआ है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। तो देखिए जो यूनियन लिस्ट है तो इसके अंदर में कुछ ऐसे कुछ चीज़ यानी कि जो रखे गए हैं कि जिसमें कानून बनाने का अधिकार जो है सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट को होती है।
और स्टेट लिस्ट के अंदर में कानून बनाने का जो अधिकार होता है तो ये स्टेट गवर्नमेंट के पास होती है। और कंकरेंट लिस्ट के अंदर में कुछ ऐसे जो प्रोविजंस रखे गए, मतलब ऐसे कुछ है इसके अंदर में कि जिनके ऊपर कानून बनाने का अधिकार जो है स्टेट और यूनियन गवर्नमेंट के अंदर दोनों के हाथ में होती है। तो ये सारा चीज़ मेंशन किया गया हुआ है सेवन शेड्यूल के अंदर में। अब इसको देखिए आप कैसे याद कर सकते हैं, इसमें आपका दिया हुआ है सात आपका है, तो हिंदी में सात हम लोग बोलते हैं, तो सात ने इसको पढ़ेंगे हम लोग के साथ दो, तो साथ किससे हम मांग रहे हैं यहाँ पे सेंटर और स्टेट से कि आप लोग साथ दो, साथ मतलब कि हम लोग साथ मिल के काम करेंगे, क्योंकि हम लोग क्वासी फेडरल नेचर फॉलो करते हैं अपना कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग। तो इस तरीके से क्या हो गया आपका यहाँ पे कि साथ देने की बात कही जा रही है। तो सेवन शेड्यूल मेंशन किया गया आपका यहाँ पे division of power between union और स्टेट्स के बीच में, जिसमें कि ये तीन लिस्ट मेंशन किए गए हैं। तो I hope कि अब आप लोग इसको बिल्कुल ईजी तरीके से याद कर सकते हैं। फिर देखिए एट शेड्यूल जो है, तो एट शेड्यूल के अंदर में इसके अंदर में बहुत सारे लैंग्वेजेस के बारे में दिया हुआ है कि जिनको कॉन्स्टिट्यूशनली स्टेटस दिया गया है। तो देखिए जब ओरिजिनल जब कॉन्स्टिट्यूशन का जब निर्माण हुआ था तो उस समय ओनली 14 लैंग्वेज को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दी गई थी, लेकिन प्रेजेंट की बात करें तो अभी 22 लैंग्वेजेस को जो है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दी गई है। तो यहाँ पे देखिए जो एट शेड्यूल है इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कि कौन कौन सा वो जैसे लैंग्वेज है जो कि एट शेड्यूल के अंदर में मेंशन किए गए हैं, तो इनमें से भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए जो भी 22 लैंग्वेजेज है जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल चुकी है, तो उसमें आपका जैसे आसामीज हो गया, बंगाली है, बोडो है, डोगरी है, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मैती, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। तो ये जो है 22 लैंग्वेजेज है जिनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दी गई है। और ये कौन से फैमिली से बिलोंग करते हैं तो ये भी आपसे कभी कभार पूछ लेता है, तो बस आप लोग एक बार इसको स्टडी कर लेना और देख लेना। हो सकता है कि यदि आपको आप लोग देखे रहिएगा तो आप लोग वहाँ पे मार्क कर सकते हैं क्वेश्चन को देख के। तो जैसे इसमें असामीज है तो ये जो है इंडो आर्यन जो फैमिली से बिलोंग करता है, उसी तरीके से बंगाली तो भी इंडो आर्यन से बिलोंग करता है। तो मैक्सिमम जो लैंग्वेज जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दी गई है तो वो जो है इंडो आर्यन कैटेगरीज मतलब इंडो आर्यन फैमिली से बिलोंग करती है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए इनमें से जो भी 22 लैंग्वेज है जिनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दी गई है तो उनमें से भी कुछ ऐसे लैंग्वेज है कि जो कि क्लासिकल लैंग्वेज का भी दर्जा इनको दिया गया हुआ है। तो क्लासिकल लैंग्वेज जो है मतलब कि जिनको क्लासिकल लैंग्वेज का भी दर्जा दे दिया गया है तो उनमें से आपका जो छः लैंग्वेज है जिनको कि अभी तक ये क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दे दिया गया, तो उसमें आपका पहले जैसे तमिल है जिसको कि 2004 में इसको क्लासिकल लैंग्वेज डिक्लेयर की गई थी। फिर उसके बाद दूसरा संस्कृत है, इसको 2005 में डिक्लेयर की गई थी। तीसरा आपका है कन्नड़ है जो कि 2008 में इसको डिक्लेयर की गई थी। फिर उसके बाद चौथे नंबर पे तेलुगु है जो कि 2008 में ही इसको डिक्लेयर की गई थी। उसके बाद फिर मलयालम है और फिर उड़िया है। तो उड़िया जो है तो ये लेटेस्ट में यानी कि 2014 में इसको जो है क्लासिकल लैंग्वेज डिक्लेयर की गई थी। तो आप लोग इन छः लैंग्वेज को याद कर लेना आप लोग, तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम और उड़िया हो गया आपका। तो ये जो है सिक्स क्लासिकल लैंग्वेज है इंडिया के।
अब यहाँ पे देखिए जो क्लासिकल लैंग्वेज जैसे जो दी जाती है इनको स्टेटस क्लासिकल लैंग्वेज का, तो उनके लिए कुछ क्राइटेरिया होती है। तो जैसे कि क्राइटेरिया रखा गया है कि जैसे कोई भी लैंग्वेज है तो उसका मतलब कि एक उसका एक हाई एंटिक होना चाहिए, उसका मतलब कि रिकॉर्ड होना चाहिए टेक्स्ट का। जैसे कोई भी लैंग्वेज है तो उसका अगर मान लीजिए कि जो उसका अगर एंटिक रिकॉर्ड है पीरियड का लगभग 1500 से लेकर 2000 साल पुराना अगर कोई उसका जैसे कि टेक्स्ट रिकॉर्ड है तो उसको क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया जा सकता है। तो इस तरीके से छः लैंग्वेज को दिया गया है जो कि आपका इसमें मेंशन किया गया हुआ है। तो I hope कि जो है आप लोग इन सारे लैंग्वेज को आप लोग याद कर सकते हैं और जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप लोग बिल्कुल ईजिली अब बता सकते हैं इसमें से। अब देखिए जैसे कि ओरिजिनल जब CONSTITUTION था तो उस समय मात्र केवल कितने थे, केवल जो है 14 लैंग्वेज को जैसे कि रखा गया था, लेकिन बाद में और जैसे लैंग्वेज है उनको ऐड किया गया हुआ था। तो इस तरीके से देखिए ओरिजिनल 8 लैंग्वेज थे, 14, तो जो फिफ्टींथ लैंग्वेज था तो उसको जो है twenty second amendment act of 1967 के तहत ऐड किया गया था, तो वो लैंग्वेज था सिंधी। तो ये फिफ्टींथ लैंग्वेज बना इस अमेंडमेंट एक्ट के बाद। फिर उसके बाद देखिए seventy first amendment act of 1992 के तहत जो है तीन लैंग्वेज को और ऐड किया गया, जिसमें कि आपका कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, तो इन तीन लैंग्वेज को ऐड किया गया था। इस तरीके से कितना हो गया आपका ये, ये फिफ्टी, ये सिक्सटीन्थ हो गया, सेवनटीन्थ और एटीन्थ हो गया। फिर उसके बाद देखिए चार और लैंग्वेज को ninety second amendment act of 2003 के तहत जो है चार और लैंग्वेज को ऐड किया गया, इनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया। तो इसमें से आपको कौन कौन सा है, तो वो आपका जैसे बोडो हो गया, डोगरी, मैथिली और संथाली हो गया। तो इस तरीके से टोटल कितने हो गए, 22 हो गए अभी करंट के यदि हम बात करते हैं तो। तो इसमें देखिए जो नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो चार लैंग्वेज ऐड किए गए थे, तो इसमें जैसे आपका बोडो है, तो बोडो जो है तो ये असम के जो ट्राइबल लोग हैं उनके द्वारा बोली जाती है। डोगरी है तो ये जम्मू कश्मीर के रीजन के लोग हैं उनके द्वारा बोली जाती है। और संथाली जो है तो ये झारखंड में मैक्सिमम लोगों के द्वारा ये बोली जाती है, जो ट्राइब लोग रहते हैं यहाँ के। तो इस तरीके से टोटल जो 22 लैंग्वेज जो मेंशन किए गए हैं, जो कि आपका ये 8 शेड्यूल में दिया गया है, तो वो हमने सारा कुछ देख लिया है। तो आप लोग इन सभी को ध्यान से देखना और इसको याद भी आप लोग कर लेना। तो इसको देखिए 8 शेड्यूल को अब याद करने के लिए ट्रिक की कोई ज़रूरत है नहीं, क्योंकि ये बहुत फेमस है, मतलब सभी लोग जानते हैं इसके बारे में। फिर उसके बाद देखिए जो नाइन्थ शेड्यूल है, मतलब कि नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां है, तो ये सारे जो है अमेंडमेंट एक्ट के तहत इनको ऐड किया गया है। ओरिजिनली जो है ये मतलब कि केवल 8 ही थे CONSTITUTION में, इनको अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो है 9 के बाद जितने भी आ गए हैं तो इनको ऐड किया गया हुआ है। तो देखिए जो नाइन्थ शेड्यूल है तो इसके अंदर में कुछ ऐसे मतलब कि एक्ट्स और रेगुलेशंस दिए गए हैं जो, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इनको वैलिड प्रोवाइड, वैलिडेशन प्रोवाइड की गई है। तो इसके अंदर में देखिए जो कुछ ऐसे कानून या फिर जो एक्ट्स मतलब हैं कि जो रिलेटेड हैं ज़मींदारी सिस्टम से रिलेटेड। तो देखिए इसके पीछे कहानी है, थोड़ा सा आप लोग ये थोड़ा सा जान लीजिए कि पहले क्या होता था कि ज़मींदारी सिस्टम हुआ करती थी, यहाँ पे चलती थी। तो जो लोग एक्चुअल कल्टिवेटर्स होते थे, यानी कि जो किसान लोग होते थे, जो खेती करते थे, तो वो जो है ज़मीन लेके वो खेती करते थे और उनके ऊपर जो ज़मींदार होते थे वो बहुत ही जुल्म करते थे, यानी कि वो टैक्स बहुत ज़्यादा लेते थे, उनसे बहुत ज़्यादा रकम वसूलते थे या फिर जो जो खेती करते थे उनके थ्रू जो बहुत ज़्यादा करते थे। तो इस तरीके से उनका क्या होता था, शोषण होता था। तो इसी को देखते हुए जो स्टेट गवर्नमेंट होती थी तो वो कानून बना देते थे कि आपका जैसे ज़मींदारी सिस्टम के तहत जो भी ज़मीन है तो उसको हड़प लिया जाएगा, मतलब कि वो आपके पास नहीं रहेगा। तो लोग क्या करते थे, जो ज़मींदार होते थे वो कोर्ट चले जाते थे और कोर्ट में जाने के बाद कहते थे कि ये तो मेरा फंडामेंटल राइट्स है, और आप जानते हैं कि पहले राइट टू प्रॉपर्टी एक फंडामेंटल राइट्स हुआ करता था, तो उसके तहत जो है कोर्ट जो है जो भी कानून बनाती थी स्टेट गवर्नमेंट ज़मींदारी सिस्टम का एबोलिशन करने से रिलेटेड, तो उनको जो है वो नलीफाई कर देती थी फंडामेंटल राइट के तहत। तो अब क्या है कि आप जानते हैं कि राइट टू प्रॉपर्टी है तो उसको डिलीट कर दिया गया है, मतलब कि अब वो फंडामेंटल राइट्स नहीं, वो बस अब क्या एक लीगल राइट रह चुका है। तो इस तरीके से इनको वैलिडेशन प्रोवाइड करने के लिए तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ जैसे कि उनको एक्ट्स और रेगुलेशंस को रख दिया है। तो अब इनको क्या बोलाता है कि जैसे अब अगर सुप्रीम कोर्ट या फिर कोई भी कोर्ट है तो अगर उनके ऊपर मतलब कि जैसे अगर वहाँ पे बात जाती भी है, कानून बना देती है राज्य सरकार, तो वो फिर जुडिशियल रिव्यू के अंदर में नहीं आ पाएगा। लेकिन ये जजमेंट को भी जैसे नलीफाई कर दिया गया था जब केशवानंद भारती का केस जब आया था, तो उस समय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वहाँ पे जैसे कोई भी कानून अगर कोई भी राज्य सरकार बनाती है तो भले ही वो अगर फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन ही क्यों ना हो या फिर और भी जो हो, तो उनको भी कोर्ट ऑफ कोर्ट के बिफोर चैलेंज किया जा सकता है। तो इस तरीके से ये सारे प्रावधान मतलब कि हैं पहले रिलेटेड जो थे इसके। तो बस आप लोग इसमें से यही याद रखना कि इसमें कुछ एक्ट्स रेगुलेशन दिए गए हैं स्टेट गवर्नमेंट्स के रिलेटेड, कि वो जैसे कि कुछ अगर कानून बनाते हैं तो वो जो है उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया गया हुआ है कि मतलब उसके ऊपर चैलेंज नहीं किया जा सकता है। तो ये जो है ऐड किया गया था फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1951 के तहत जो है नाइन्थ शेड्यूल के ऐड किया गया था। अब इसमें देखिए दिया हुआ आपका क्या है, नौ है। तो वो नो है मतलब कि इसको हम कैसे याद करेंगे कि नो नो मतलब कि नो नहीं, मेरा ज़मीन को अब तुम नहीं हड़पो, ये सब क्या है मेरा है, मतलब कि मेरा कोई ये सारा चीज़ है। तो थोड़ा सा आप लोग ट्रिक बना के आप याद कर सकते हैं इसको। फिर उसके बाद देखिए जो टेंथ शेड्यूल आपका दिया हुआ है, तो टेंथ शेड्यूल के अंदर में, इसके अंदर में जैसे कुछ प्रोविजंस है जो कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज है तो उनको डिस्क्वालिफिकेशन करने के इसमें जो है प्रोविजंस दिए गए हैं कि अगर वो जैसे डिफेक्शन करते हैं तो यानी कि वो दल बदल करते हैं, तो इसको जो है दल बदल कानून भी बोलाता है, यानी कि एंटी डिफेक्शन लॉ भी बोलाता है टेंथ शेड्यूल को। तो अब जैसे क्या होता है कि कोई जैसे इलेक्शन होती है तो उस समय कोई भी पार्टी अगर मेजोरिटी में आती है तो उस समय क्या होता है कि बहुत सारे जो मेंबर्स होते हैं उसके जो पार्टी के मेंबर होते हैं तो वो दल बदल कर लेते हैं, मतलब कि एक दल से दूसरे दल में चले जाते हैं, तो इस तरीके से उनकी सरकार गिर जाती है। तो इसी चीज़ को रोकने के लिए ही है कि टेंथ शेड्यूल ऐड किया गया था।
तो अगर कोई पार्टी चेंज किया, दूसरे पार्टी में वो गया, तो उसका जो है मेंबरशिप को लॉस कर, मतलब कि उसके डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और उसके बाद कोई अब मेंबरशिप नहीं रहेगी उस पार्टी का। तो यही चीज़ ऐड किया गया है बचाने के लिए कि ताकि सरकार उनकी बची रहे। तो ये जो ऐड किया गया था तो ये fifty second amendment act of eighteen nineteen eighty five के तहत इसको ऐड किया गया था टेंथ शेड्यूल को। तो टेंथ शेड्यूल देखिए इसमें आपका इसको आप कैसे आप याद कर सकते हैं इसको, जैसे दस है, हिंदी में बोलते हैं हम लोग दस, तो दस मतलब क्या है इसका कि बस बस करो तुम लोग अब पार्टी चेंज नहीं कर सकते हो। तो बस आप लोग इस तरीके से ही याद कर सकते हैं इसको कि बस करो अब पार्टी तुमको चेंज नहीं करना है तो डिसक्वालीफाई कर दिए जाओगे। तो ये बस ट्रिक है, आप लोग इसको याद कर सकते हैं अब आराम से। फिर नेक्स्ट देखिए जो इलेवेंथ शेड्यूल है तो इसके अंदर में जैसे पंचायत जो होते हैं तो उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होना चाहिए, उनके पावर क्या होना चाहिए और अथॉरिटी क्या होना चाहिए, तो ये सारा चीज़ मेंशन किया गया है इलेवेंथ शेड्यूल के अंदर में। अब इसको देखिए जो है seventy third amendment act of 1992 के तहत इसको ऐड किया गया था। अब देखिए पहले क्या होता था कि जो पंचायत जो भी रहते थे गाँव के अंदर में, तो उनका पहले कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस ना होने के चलते जो है उनका कोई पावर नहीं होता था और ना तो टाइम पे इलेक्शन होती थी, तो इसके चलते जो है एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ को उतना अच्छा नहीं हो पाती थी। लेकिन इनको जब कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया गया है तो अब टाइम पे जैसे इलेक्शन भी होते हैं और जो भी उनके रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है तो वो पूरी अच्छे तरीके से अब निभाई भी जाती है। तो इसी चीज़ को ऐड किया गया था इलेवेंथ शेड्यूल के अंदर में। अब इसको देखिए इलेवेंथ आपका दिया हुआ है, मतलब कि ग्यारह है, तो इसमें अब ग्यारह कैसे बना हुआ है, तो एक एक करके, तो मतलब कि जब एक एक करके हम गाँवों का विकास नहीं करेंगे तब तक कैसे हमारा भारत जो है समृद्ध राष्ट्र बनेगा। तो एक एक गाँवों को मतलब अच्छे से कर, करना होगा, तो वहाँ पे पंचायत को मजबूत करना होगा, उनको पावर देना होगा, उनके रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छे से निभाया जाना होगा। तो ये सारा चीज़ मेंशन किया गया इलेवेंथ शेड्यूल के अंदर में, तो आप लोग अब आराम से याद कर सकते हैं इसको ट्रिक के थ्रू भी। और वहीं देखिए जो ट्वेल्थ शेड्यूल है, तो ट्वेल्थ शेड्यूल के अंदर में म्यूनिसिपैलिटीज़ के क्या उनके पावर होने चाहिए, उनका क्या अथॉरिटी होनी चाहिए, क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, तो ये सारा चीज़ मेंशन किया गया हुआ है ट्वेल्थ शेड्यूल के अंदर में। तो इसको जो है seventy fourth amendment act of 1992 के तहत ऐड किया गया था ट्वेल्थ शेड्यूल को। अब देखिए इसको याद करना बहुत आसान है। अब जैसे इसमें दिया आपका ग्यारह है, मतलब कि एक एक करके, तो एक एक करके हर एक गांव को मतलब कि वहाँ पंचायत को अच्छा करना होगा। तो अब जैसे देखिए ट्वेल्व के बाद फिर क्या है, बारह है, बारह मतलब कि बाहर आना, तो बाहर आएंगे। अब लोग कहाँ आते हैं, बाहर निकल के जाते हैं, गाँव से ही बाहर निकल के शहर में जाते हैं। तो म्यूनिसिपैलिटी कहाँ होती है, शहर के अंदर में ही होती है, तो बाहर मतलब शहर ही हो जाएगा एक तरीके से आपका। तो ये क्या है कि म्यूनिसिपैलिटी आप जानते हैं कि शहर में रहती है, तो वहाँ पे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी, पावर क्या होगी, तो ये चीज़ मेंशन किया गया ट्वेल्थ शेड्यूल के अंदर में। तो I hope कि अब आप इसको आराम से याद कर सकते हैं ट्रिक के थ्रू भी। तो यहाँ पे देखिए जो भी बारह शेड्यूल थे तो वो हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है और इसको हमने कुछ ट्रिक के माध्यम से भी आपको याद कराने का यहाँ पे कोशिश किया हुआ। क्योंकि देखिए ये जो आते हैं आपके जो शेड्यूल जो रहते हैं तो वो आपका अगर एग्जाम में आता है ना तो वहाँ पे आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि फर्स्ट शेड्यूल में कौन सा मेंशन किया गया, थर्ड शेड्यूल में क्या मेंशन किया गया हुआ है। तो इसको थोड़ा सा भी यदि आप स्टोरी बना के याद रखिएगा तो ये आपको याद ज़्यादा हो जाएगा।
अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे शेड्यूल से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन देखिए है कि which one of the following is not correctly matched. तो कौन सा करेक्टली मैच नहीं है आपका, इसमें दिया हुआ है शेड्यूल और इधर जो भी प्रोविजंस मतलब है उसके अंदर में वो चीज़ है। तो पहला ए में देखिए आपका दिया हुआ है एट्थ शेड्यूल लैंग्वेज के बारे में। तो देखिए एट्थ शेड्यूल में लैंग्वेज के बारे में मेंशन किया गया है, तो ये तो आपका सही है। फिर उसके बाद देखिए सेकेंड शेड्यूल आपका दिया हुआ है बी ऑप्शन में, सेकेंड शेड्यूल में दिया आपका इसमें form of oath of office. तो ये देखिए कि ये रॉन्ग आपका दिया हुआ है, क्योंकि देखिए जो सेकेंड शेड्यूल था तो सेकेंड शेड्यूल में क्या मेंशन किया गया था वहाँ पे, उसमें सैलरी और अलाउंसेस जो होते हैं इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स के, तो वो चीज़ मेंशन किया गया हुआ है। जैसे कि इसको मैंने आपको याद कराया था कि दो सक, दो मतलब कि दो क्या दो मतलब सैलरी दो या फिर जो अलाउंसेस रहते हैं वो दो हमको। तो ये क्या ओथ एंड अफर्मेशन ये थर्ड शेड्यूल में मेंशन किया गया, तो यही आपका क्या है कि जो करेक्टली मैच नहीं है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी आपका हो जाएगा। अब आगे भी देख लीजिए इसमें जैसे फोर्थ शेड्यूल आपका है, तो फोर्थ शेड्यूल के अंदर में allocation of seats in the Rajya Sabha, तो ये तो सही आपका है कि चारों तरफ अगर राज्य है तो उनका जैसे एलोकेशन भी होना चाहिए, राज्यसभा में कितना सीट उनका होना चाहिए। फिर उसके बाद जैसे टेंथ शेड्यूल है, तो टेंथ शेड्यूल में आपका जैसे डिफेक्शन मतलब दिया हुआ है, इसमें प्रोविजंस दिए हुए डिफेक्शन के, तो इसको मैंने आपको याद कराया था कि टेंथ का मतलब आपका क्या था इसमें कि दस, यानी कि बस करो तुमको अब जो है अपना दल बदल नहीं करना है। तो आप लोग बिल्कुल इजीली आप याद कर सकते हैं और आराम से इसको रिकॉल कर सकते हैं और आंसर को आप लोग मार्क कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है कि which of the following is related to second schedule of the Indian constitution. तो सेकेंड शेड्यूल में आपका क्या मेंशन किया गया हुआ है, तो इसमें देखिए दिया हुआ है कि रिप्रेजेंटेशन इन द राज्यसभा, तो राज्यसभा के रिप्रेजेंटेशन में अंदर कितना सीट होना चाहिए, तो फोर्थ शेड्यूल में दिया हुआ आपका। लैंग्वेज है एट्थ शेड्यूल में दिया हुआ है। ओथ टेकिंग है, तो ये तो आपका जैसे ओथ एंड अफर्मेशन जो है तो ये थर्ड शेड्यूल में मेंशन किया गया हुआ है। और वहीं देखिए सैलरीज ऑफ इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स है, तो यही चीज़ सेकंड शेड्यूल में मेंशन किया गया हुआ है इसमें। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन डी हो जाएगा। तो I hope कि अब आप लोग बहुत ही आसानी से क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि which schedule of the Indian constitution is related to the languages of India. तो कौन सा शेड्यूल में लैंग्वेज के बारे में मेंशन किया गया है, तो ये देखिए आपका क्या हो जाएगा, एट शेड्यूल हो जाएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन बी इसका हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि which schedule of the Indian constitution list the states and union territories of India. तो यूनियन टेरिटरीज और स्टेट जो है ये कौन से शेड्यूल में मेंशन किया गया, तो ये आपका फर्स्ट शेड्यूल में मिलेगा इसमें, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि in the eighth schedule of in the eighth schedule which languages were added by the ninety second constitution amendment act of two thousand three। तो देखिए जो नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो है चार लैंग्वेज को ऐड किया गया था, तो जिसमें कि आपका बोडो, मैथिली, डोगरी और संथाली था। तो ये जो है चार लैंग्वेज ऐड किए गए थे ninety second amendment act of 2003 के तहत। तो इसमें देखिए आपका दिया हुआ है ऑप्शन सी में दिया आपका यहाँ पे बोडो, मैथिली, डोगरी और संथाली। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। अब इसको देखिए आप लोग याद करने के लिए एक ट्रिक आप कर सकते हैं, D B M S. D B M S जो आप लोग COMPUTER में आप लोग पढ़े होंगे तो वही है। तो डी आपका मतलब इसमें डोगरी हो जाएगा, बी का मतलब बोडो हो जाएगा आपका इसमें, और एम मैथिली और एस का मतलब संथाली हो जाएगा। तो आप लोग इसके थ्रू भी इसको आप लोग याद कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने क्वेश्चन भी आपका फिनिश कर लिया है और जो भी थ्योरी थे इससे रिलेटेड, शेड्यूल से रिलेटेड और ट्रिक के थ्रू जो भी था तो हमने पूरा कंप्लीट आपका जो है पूरा आपका करा दिया है। तो I hope कि आपको जो है ये अच्छे समझ में आया होगा और आप लोग यदि अब इसको एक दो बार और पढ़ लेते हैं तो ये फिर आपका पूरे अच्छे तरीके से याद हो जाएगा, कोई भी कन्फ्यूजन आपको नहीं रहेगा यदि आप लोग ध्यान से इसको सुने होंगे तो। तो आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना और आपका जो है पॉलिटी का क्लास इसी तरह से आगे भी हम कंटिन्यू करते चलेंगे। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अधिक अधिक शेयर कीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।